हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? बेटा I welcome you all in this fifth and final lecture on vectors. तो अभी तक हमने वेक्टर्स में ध्यान करो रिप्रेजेंटेशन सीखा था, फिर हमने उनके एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन को सीखा, फिर हमने मल्टीप्लिकेशन में उनका स्केलर मल्टीप्लिकेशन देख लिया जिसको हम डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं। अब जो दूसरे तरीके का मल्टीप्लिकेशन था Vector Product, उसको हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। चलो तो स्टार्ट करते हैं। तो देखो जो Vector Product होता है उसको हम Cross प्रोडक्ट भी कहते हैं। Cross प्रोडक्ट क्यों कहते हैं कि इसमें दो वेक्टर्स के बीच के मल्टीप्लिकेशन को हमें Cross से दिखाते हैं। डॉट प्रोडक्ट में डॉट से दिखाते थे और इसमें Cross से दिखाते हैं। और डॉट प्रोडक्ट में आपको ध्यान होगा अपने को एक स्केलर मिलता था और यहाँ पे अपने को वेक्टर मिलेगा। अच्छा, वेक्टर मिलेगा तो मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होगा। तो सपोज ए और बी के बीच का एंगल थीटा है, तो हम कहते हैं कि जो मैग्नीट्यूड आएगा वो आएगा ए बी साइन थीटा, और जो डायरेक्शन होगा उसके लिए हमने यहाँ पे एक यूनिट वेक्टर लगाया हुआ है जिसको हम एन कैप बोल रहे हैं। तो एन कैप क्या है? ये यूनिट वेक्टर है in direction of A cross B. ठीक है, अब देखेंगे ये डायरेक्शन कैसे डिसाइड होता है। पहले थोड़ा मैग्नीट्यूड पे कंसंट्रेट करते हैं। तो यहाँ हमने लिखा है A B sine theta, dot product में ए बी कॉस थीटा और यहाँ ए बी साइन थीटा। तो पहले तो समझते हैं किन दो चीज़ों को हम यहाँ मल्टीप्लाई कर रहे हैं। जैसे हमने देखा था डॉट प्रोडक्ट में हम क्या मल्टीप्लाई कर रहे थे, तो वहाँ एक वेक्टर पूरा का पूरा और दूसरे वेक्टर का कंपोनेंट उस वेक्टर के डायरेक्शन में, पहले वेक्टर के डायरेक्शन में, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते थे। यहाँ पे क्या हो रहा है, तो यहाँ देखो ए लिखा हुआ है, मतलब कि ये तो आपका फर्स्ट वेक्टर हो गया, this is magnitude of first vector. अब दूसरा क्या है इसमें मल्टीप्लाई हो रहा है, B sine theta. B sine theta क्या होगा, तो ये जो वेक्टर बी है इसका वेक्टर ए के डायरेक्शन का ये जो कॉम्पोनेंट होगा ये तो हो जाएगा बी कॉस थीटा, बट ये तो मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, ये तो डॉट में होता था। यहाँ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है, इसका जो वेक्टर ए के परपेंडिकुलर डायरेक्शन का जो कंपोनेंट है बी साइन थीटा, ये मल्टीप्लाई हो रहा है। तो एक वेक्टर पूरा का पूरा और दूसरा इसमें क्या है, component of second vector in direction perpendicular to first vector. First vector के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जो सेकंड वेक्टर का कंपोनेंट होगा वो मल्टीप्लाई हो जाएगा यहाँ पे। अच्छा, डायरेक्शन के लिए मैंने कहा कि यहाँ पे हमने एन कैप से दिखा रखा है, और एन कैप क्या लिखा है कि it is a unit vector in direction of A cross B and its direction is given by right hand thumb rule, right hand thumb rule और राइट हैंड स्क्रू रूल। अब ये जरा देखते हैं कि डायरेक्शन हम कैसे डिसाइड करते हैं। सपोज ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर आपका बी है, और मुझे ए क्रॉस बी वेक्टर का डायरेक्शन पता करना है।
तो ये डायरेक्शन किधर होगा? तो मान लो हम right hand screw rule use कर रहे हैं, तो उसमें हम क्या करते हैं कि जो कॉमन टेल है वहाँ पे अपने स्क्रू ड्राइवर को रख देते हैं, और ए क्रॉस बी है तो हम ए से बी की तरफ स्क्रू ड्राइवर को रोटेट करते हैं। तो जब आप स्क्रू ड्राइवर को ए से बी की तरफ रोटेट करोगे, और किधर से रोटेट करना है, जो वेक्टर्स के बीच का एंगल है उस डायरेक्शन में रोटेट करना है, ये नहीं कि आप इधर से रोटेट करना स्टार्ट कर दो, this is wrong. हाँ, तो आप क्या करोगे, आप एक स्क्रू ड्राइवर को कॉमन टेल पे रख के ए क्रॉस बी का डायरेक्शन निकालना है, तो आप उसको ए से बी की तरफ रोटेट करना स्टार्ट करोगे। जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है आपका जो रोटेशन होगा वो एंटी क्लॉकवाइज सेंस में होगा। और जब इस तरीके से आप स्क्रू ड्राइवर को रोटेट करोगे तो जो स्क्रू है वो किधर आएगा, तो आपको दिख रहा है वो जो स्क्रू है वो बाहर की तरफ आएगा, ऊपर की तरफ आएगा। तो इसका जो ए क्रॉस बी का डायरेक्शन होगा वो किधर की तरफ हो जाएगा, वो डायरेक्शन बाहर की तरफ होगा, आउटवर्ड। और इस डायरेक्शन को हम लोग कैसे दिखाते हैं, गोले में डॉट लगा के। तो यहाँ पे अगर मैं डायग्राम में दिखाऊं उसको तो मुझे कुछ ऐसा दिखाना चाहिए कि ये वाला जो डायरेक्शन होगा वो ए क्रॉस बी का डायरेक्शन होगा, ठीक है। ये वाला डायरेक्शन इन दोनों के आपको दिखेगा परपेंडिकुलर, इनके प्लेन के परपेंडिकुलर है। अच्छा, उसी तरीके से बी क्रॉस ए का डायरेक्शन कैसे निकालोगे, तो जब आपको बी क्रॉस ए करना है तो ये वेक्टर आपका बी था, ये वेक्टर ए था, फिर से इनके बीच का एंगल यही है, तो बी क्रॉस ए करना है तो फिर से स्क्रू ड्राइवर को आप कॉमन टेल पे रखोगे और बी को ए की तरफ रोटेट करोगे, ड्राइवर स्क्रू ड्राइवर को बी से ए के डायरेक्शन में लेके जाओगे। तो जब बी से ए के डायरेक्शन में लेके जाओगे तो आपको पता चल रहा है कि जो स्क्रू होगा वो अंदर की तरफ जाएगा, डाउनवर्ड जाएगा। तो बी क्रॉस ए का जो डायरेक्शन होगा वो इनवर्ड हो जाएगा, और अंदर वाले डायरेक्शन को गोले में क्रॉस लगा के दिखाते हैं, ठीक है। क्या इस डायग्राम में जैसे मैं दिखा सकता हूँ कि जो बी क्रॉस ए होगा वो कुछ नीचे की तरफ होगा और इनके प्लेन्स के परपेंडिकुलर है, तो ये एंगल्स 90 डिग्री होंगे। जो ए और बी का प्लेन है, बी क्रॉस ए उस प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो नेचुरली ए और बी दोनों के वो परपेंडिकुलर हो गया। उसी तरह से ए क्रॉस बी, ए और बी का जो प्लेन है उस प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो नेचुरली वहां भी वो ए और बी के परपेंडिकुलर हो गया। आप ध्यान भी रख सकते हो कि जब भी आप एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन दोगे तो जो डायरेक्शन होगा क्रॉस प्रोडक्ट का वो बाहर की तरफ होगा, और जब आप क्लॉकवाइज रोटेशन दोगे तो जो डायरेक्शन होगा वो अंदर की तरफ होगा। और यही काम हम राइट हैंड थंब रूल में भी करते हैं। उसमें हम क्या करेंगे कि जब ए क्रॉस बी का डायरेक्शन निकालना है तो हम अपने फिंगर्स को, जो आपकी ये थंब के अलावा फोर फिंगर्स हैं, तो उनको आप अलाइन कर लो और उसको ए के डायरेक्शन में रखो। ये जो आपकी फोर फिंगर्स हैं इस तरीके से ए के डायरेक्शन में आपको रखना है और फिर इसको बी के डायरेक्शन में रोटेट करो। तो आप देखोगे आपका जो फिंगर्स, फोर फिंगर्स, चारों जो फिंगर्स हैं उनका जो मोशन है वो अभी एंटी क्लॉकवाइज मोशन होगा और थंब देखोगे बाहर की तरफ पॉइंट कर रहा है। तो ए क्रॉस बी निकालना है, अगर right hand thumb rule use करते हो तो ए क्रॉस बी निकालना है तो आपको फिंगर्स को वेक्टर ए के डायरेक्शन में रखना है और वेक्टर बी के डायरेक्शन में आपको कर्ल करना है। जब वेक्टर ए के डायरेक्शन में रख के वेक्टर बी के डायरेक्शन में कर्ल करोगे तो थंब बाहर की तरफ आएगा। तो जो थंब का डायरेक्शन है वही ए क्रॉस बी का डायरेक्शन है। और यहाँ पे भी आप देखो फिंगर्स को बी के डायरेक्शन में रख के और ए के डायरेक्शन में कर्ल करोगे तो फिंगर्स को जब आप बी के डायरेक्शन में रख के ए के डायरेक्शन में कर्ल करोगे तो आपका जो थंब है, थंब ऊपर की तरफ पॉइंट कर रहा होगा, सॉरी थंब जो होगा वो इस केस में नीचे की तरफ पॉइंट कर रहा होगा, तो डायरेक्शन आपका नीचे की तरफ होगा। इस वाले केस में, पिछले वाले केस में आप देखोगे जो फिंगर्स को आप इस तरीके से रोटेट करोगे तो आपका जो थंब होगा वो बाहर की तरफ पॉइंट कर रहा होगा, this is thumb, और ये आपकी चार फिंगर्स एक साथ लगी हुई है, these are fingers. तो दोनों रूल सेम ही है, चाहे आप राइट हैंड थंब रूल से इसको निकालो, चाहे राइट हैंड स्क्रू रूल से आप इसको निकालो। अब चलो यहाँ से हमने देख लिया, क्या देख लिया अभी हमने देखा कि ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए, इनका डायरेक्शन तो भाई अपोजिट है, एक ऊपर की तरफ है और एक नीचे की तरफ है। मैग्नीट्यूड तो चलो सेम होगा ए बी साइन थीटा, लेकिन डायरेक्शन अपोजिट हो गया तो ये दोनों वेक्टर्स इक्वल नहीं होंगे, ये दोनों वेक्टर्स मैग्नीट्यूड में इक्वल होंगे, डायरेक्शन में अपोजिट हो जाएँगे। तो यही यहाँ लिखा हुआ है A cross B is not equal to B cross A, और फिर लिखा हुआ है A cross B is negative of B cross A. तो यहाँ से आप देख सकते हो कि ये जो दो वेक्टर्स है ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए, ये इक्वल अपोजिट है, तो इनको ऐड करोगे तो ये रिजल्ट आएगा जीरो। चलो अब देखते हैं जरा आई क्रॉस आई की वैल्यू कितनी होगी, जे क्रॉस जे की वैल्यू कितनी होगी, के क्रॉस के की वैल्यू कितनी होगी। तो अगर आपको आई क्रॉस आई निकालना है, आई क्रॉस आई, तो इसका मैग्नीट्यूड कितना होगा, magnitude of first, magnitude of second, unit vector है तो मैग्नीट्यूड वन हो गया, into sine of angle between first and second, तो आई और आई के बीच का एंगल, एक्स और एक्स के बीच का एंगल जीरो होगा, और साइन जीरो तो जीरो होता है, तो आई क्रॉस आई जीरो हो जाएगा। सिमिलरली जे और जे के बीच का एंगल जीरो हो जाएगा और के और के के बीच का भी एंगल जीरो हो जाएगा, तो इनके भी साइन जीरो बन जाएँगे। तो I cross I, J cross J और के क्रॉस के, ये तीनों क्या हो जाएँगे, ये तीनों जीरो हो जाएँगे। चलो नेक्स्ट हम देखेंगे जरा आई क्रॉस जे की क्या वैल्यू होगी, ये जरा हम पता लगाना चाह रहे हैं। तो थोड़ा मैं एक्सिस भी बना लेता हूं इधर, इसमें आप थोड़ा इमेजिन कर लेना कि ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। तो सबसे अच्छा होगा आप घर का, अपने रूम का कोई कॉर्नर इमेजिन करो, उस कॉर्नर में मान लो ये रूम का आपका लेंथ है, ये लेंथ हो गया, ये रूम का विड्थ हो गया और ये रूम की हाइट हो गई। तो ये हमने वेक्टर्स बना दिए, एक्सिस बना दिए एक्स, वाई और जेड। अच्छा, एक्स के डायरेक्शन का जो यूनिट वेक्टर होता है ये तो आई होता है, वाई के डायरेक्शन का जे होता है और जेड के डायरेक्शन का के होता है, ऐसा होता है।
अब अपने को आई क्रॉस आई वेक्टर पता करना है कितना होगा, sorry I cross J vector. तो आई क्रॉस जे वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होगा? आई क्रॉस जे वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है ये तो हो जाएगा magnitude of first, magnitude of second, sine of angle between first and second. I और जे के बीच का एंगल 90, साइन 90 तो 1 होता है, तो मैग्नीट्यूड तो हो गया 1। तो आई क्रॉस जे एक यूनिट वेक्टर है। अब इसका डायरेक्शन किधर होगा? तो हम क्या करेंगे, आप स्क्रू ड्राइवर को रखो, ये आपका आई हो गया और ये जे हो गया, तो कॉमन टेल पे स्क्रू ड्राइवर रखो और आई को जे के डायरेक्शन में रोटेट करो। तो जब आई को जे के डायरेक्शन में रोटेट करोगे तो ये रोटेशन कैसा है, आपको दिख रहा है, ये रोटेशन हो गया एंटी क्लॉकवाइज। तो डायरेक्शन किधर होगा वेक्टर का, ऊपर की तरफ। तो ये जो वेक्टर है वन मैग्नीट्यूड का ऊपर की तरफ वेक्टर, तो ये वेक्टर क्या है, कुछ और नहीं बल्कि के है, ऊपर की तरफ जेड एक्सिस में वन मैग्नीट्यूड का वेक्टर तो के है, तो इसलिए आई क्रॉस जे के हो जाएगा। और आपको पता है A cross B is negative of B cross A, तो आई क्रॉस जे जैसे ही के होगा, J cross, I cross J, J cross I, ये मैंने थोड़ा गलत लिख दिया, ये जे क्रॉस आई होगा, जे क्रॉस आई, तो आई क्रॉस जे के हो गया तो J cross I minus K हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से आपको जे क्रॉस के निकालना है, तो जे क्रॉस के मतलब जे, जे मतलब वाई एक्सिस, वाई एक्सिस मतलब वेक्टर आपका इधर की तरफ है, ये हो गया जे, और ये ऊपर की तरफ है के, ऐसा वेक्टर। तो फिर से आप स्क्रू ड्राइवर को इधर रखो, तो डायरेक्शन किधर आएगा, बाहर की तरफ, ये वाला डायरेक्शन। तो ये हो जाएगा मैग्नीट्यूड तो फिर से वन होना है, मैग्नीट्यूड ऑफ फर्स्ट सेकंड और साइन 90 तो वन, और डायरेक्शन हो जाएगा बाहर की तरफ, मतलब ये एक्स एक्सिस की तरफ। तो जे क्रॉस के हो जाएगा एक्स एक्सिस का यूनिट वेक्टर आई कैप, और उसी तरह से के क्रॉस जे क्या होगा, माइनस आई कैप। ये रूम में मैंने जो कहा ये करके आप चेक कर लोगे। और के क्रॉस आई ये हो जाएगा जे कैप, और आई क्रॉस के ये हो जाएगा माइनस जे कैप, ठीक है। तो आप थोड़ा सीक्वेंस देख सकते हो, I cross J K, J cross K I और के क्रॉस आई जे। सीक्वेंस में आ रहे हैं तो वो पॉजिटिव है, सीक्वेंस में नहीं आ रहे हैं तो ये वैल्यू नेगेटिव है। इसको याद रखने के लिए आप ऐसा सोच सकते हो, ये सपोज आई है, ये जे है और ये के है, और इस सर्कल पे हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाएंगे। अब देखो आई क्रॉस जे के जाना है, तो मैं आई से जे डायरेक्टली चला गया, तो इसकी वैल्यू मैं लिखूंगा के। और अगर मुझे जे क्रॉस आई चाहिए तो मैं जे से आई जाऊंगा एंटी क्लॉकवाइज सेंस में। तो देखो के को जंप करने के बाद पहुंच पा रहा हूं आई पे, तो जब जंप करने के बाद पहुंचूंगा तो ये हो जाएगा माइनस के।
ऐसे आप सोच सकते हो। जैसे कि आपने आई जे और के बना लिया, एंटी क्लॉकवाइज में मूव कर रहे हो। अब मैं आपसे पूछ दूं बताओ के क्रॉस आई, तो के से आई आपको जाना है एंटी क्लॉकवाइज सेंस में, के से आई एंटी क्लॉकवाइज सेंस में तो डायरेक्टली जाओगे, जे को जंप नहीं करना पड़ रहा है, तो ये प्लस जे कैप होगा। और अगर मैं आई क्रॉस के आपसे पूछूं तो आई क्रॉस के में क्या होगा, आई से आपको के जाना है एंटी क्लॉकवाइज में, तो एंटी क्लॉकवाइज सेंस में आई से के जाओगे तो देखो जे को आपको जंप करना पड़ेगा, तो इसको आप माइनस जे लिख सकते हो। अब चलो अब अपन जरा सीखते हैं कि ये जो दो वेक्टर्स हैं, वेक्टर ए दिया हुआ है वेक्टर बी दिया हुआ है, तो इनका क्रॉस प्रोडक्ट कितना होगा। तो इनका क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकाले भाई, तो मल्टीप्लाई करते हैं जरा, इससे इन तीनों को पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो ये कितना होगा, A X B X I cross I plus A X B Y I cross J plus A X B Z I cross K. चलो इससे मल्टीप्लाई करो जरा तीन दोनों तीनों को, तो ये अपने पास आ जाएगा A Y B X J cross I, A Y B Y J cross J, A Y B Z J cross K, ऐसा हो जाएगा। और अब इस तीसरे से ए जेड से मल्टीप्लाई करो जरा इन तीनों को, ए जेड से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा, A Z B X K cross I, A Z B Y K cross J, A Z B Z K cross K, ऐसा हो जाएगा। अच्छा इनको अब जरा सॉल्व करते हैं। आई क्रॉस आई अपने को पता है जीरो होता है, तो पहला टर्म हो गया जीरो। आई क्रॉस जे हमने देखा था ये के होता है, तो ये हो जाएगा A X B Y I cross J is K. और आई क्रॉस के, तो के क्रॉस आई था जे, तो आई क्रॉस के माइनस जे, तो plus A X B Z minus J. J cross I, तो आई क्रॉस जे के है, तो जे क्रॉस आई कितना होगा, ये माइनस के हो जाएगा, तो ये हो जाएगा A Y B X minus K, J cross J zero plus A Y B Z और J cross K, J cross K I हो जाएगा ऐसा। उसके बाद K cross I, K cross I तो जे होता है, तो A Z B X J और के क्रॉस जे, तो जे क्रॉस के आई था तो K cross J minus I होगा, तो A Z B Y minus I और ये के क्रॉस के ये हो जाएगा जीरो।
अब हम ऐसा करते हैं, आई वाले टर्म्स एक साथ रखते हैं, तो देखो यहाँ से ए वाई बी जेड आएगा और यहाँ से आ जाएगा minus A Z B Y, तो A Y B Z minus A Z B Y, A Y B Z minus A Z B Y, इतना आई कैप हो गया, प्लस जे वाले टर्म्स एक साथ रखते हैं, तो एक आपको यहाँ जे का टर्म्स दिख रहा है ए एक्स बी जेड, वो माइनस के साथ है, और यहाँ ए जेड बी एक्स ये प्लस है, तो A Z B X minus A X B Z, इतना जे आ जाएगा। और के वाले टर्म्स देखो, तो एक यहाँ पे है ए एक्स बी वाई और एक के का टर्म्स इधर है minus A Y B X, तो ये हो जाएगा plus A X B Y minus A Y B X K, ठीक है। अब देखो ये आपका ए क्रॉस बी वेक्टर हो गया। अब इसको याद करना थोड़ा मुश्किल है, इसको याद कैसा करेंगे, तो ऐसा करेंगे कि ये जो लिखा हुआ था वेक्टर ए लिखा हुआ था A X I cap A Y J cap A Z K cap, और वेक्टर बी कितना लिखा हुआ था B x I cap B Y J cap B Z K cap. तो जब भी अपने को ये आई का कॉफिशिएंट लिखना है तो इसको छोड़ के बाकी ये जो दो हैं इनको आप क्रॉस मल्टीप्लाई करो, तो देखो ये क्या आएगा ए वाई बी जेड, ये लिखा हुआ है A Y B Z minus A Z B Y, ऐसा हो जाएगा। फिर जब आपको जे का कॉफिशिएंट लिखना है तो उसके आगे के दो, इसके आगे के दो क्या होंगे, तो सीक्वेंस में एक तो आएगा ए जेड बी जेड वाला पार्ट और एक आ जाएगा आपका सीक्वेंस में, तो आई जे के के बाद फिर से साइक्लिक ऑर्डर में आई आएगा, तो इधर लिख दोगे ए एक्स बी एक्स, ये आई के जो कॉफिशिएंट्स थे ए एक्स बी एक्स। तो जब आपको जे का कॉफिशिएंट लिखना है तो के और आई के कॉफिशिएंट्स को क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस करो, ए जेड बी एक्स, देखो A Z B X minus A X B Z. और जब आपको के का कॉफिशिएंट लिखना है के का, तो इसके आगे के दो को साइक्लिक ऑर्डर में, इसके आगे के दो क्या है आई और जे, तो आई का कॉफिशिएंट क्या है ए एक्स बी एक्स और जे का कितना है ए वाई बी वाई, तो इनको आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो A x B Y minus A Y B X. तो आप साइक्लिक ऑर्डर फॉलो करना है, आई का जब कॉफिशिएंट लिखना है तो जे और के के कॉफिशिएंट क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस करना है, जे का लिखना है तो के और आई का क्रॉस कॉफिशिएंट क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस करना है, और के का लिखना है तो के के बाद साइक्लिक ऑर्डर में I and जे आएंगे, तो आई और जे के कॉफिशिएंट्स क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस करने हैं। ओके, चलो तो एक क्रॉस प्रोडक्ट हम लिख के देख भी लेंगे, अपने को पता करना है B cross A, vector A दिया हुआ है वेक्टर बी दिया हुआ है, तो यहाँ ध्यान रखना है ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए बराबर नहीं होते। जब आप ए क्रॉस बी करोगे तो ए ऊपर रहेगा और बी नीचे रहेगा, बट जब आपको बी क्रॉस ए निकालना है तो आपको बी वेक्टर को ऊपर रखना पड़ेगा। तो बी वेक्टर को पहले लिखते हैं two I Minus three J plus four K और ये वेक्टर हो गया ए, कितना I plus J plus two K. Okay, अब अपने को करना है B cross A, B cross A पता करना है, तो पहले आई का कॉफिशिएंट, तो इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करके लिखना होगा। ये क्या क्या है, ये माइनस थ्री है और ये प्लस वन है और ये फोर है और ये टू है। तो पहले इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स और इसमें से माइनस करते हैं किसका प्रोडक्ट, इसका फोर इंटू वन, ये तो फोर हो गया और इतना बनेगा आई कैप। अब देखो अपन जे का देखेंगे, जे का तो साइक्लिक ऑर्डर में क्या आएगा, के और आई, तो के में कितना है फोर एंड टू है और आई में कितना है टू एंड वन है, ठीक है क्या, four and two and two and I का मतलब होता है वन आई। अब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो ये तो हो जाएगा फोर माइनस, इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करो ये भी होगा फोर, तो इतना जे कैप। अच्छा के का कॉफिशिएंट, तो के के आगे के दो आई, तो ये कौन कौन से हैं, आई में है टू और वन और इधर क्या बच जाएगा माइनस थ्री और वन, तो ये मल्टीप्लाई करो तो ये बनेगा टू और ये बनेगा माइनस और ये तो ऑलरेडी है माइनस थ्री, इतना के कैप। तो ये अल्टीमेटली कितना हो जाएगा minus ten I plus zero J और ये कितना हो जाएगा ये थ्री और प्लस टू फाइव के, ऐसा अपना रिजल्ट होगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए क्रॉस बी का जो मैग्नीट्यूड है वो root three times of A dot B के बराबर है, तो आपको ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड निकालना है। तो ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड अगर आप सोचो तो ये तो होता था A square plus B square plus two A B cos theta. अब अपने को अगर कॉस थीटा पता चल जाए तो अपना सोल्यूशन हो गया। कॉस थीटा कैसे पता करते हैं, इस इक्वेशन को लिख देते हैं। ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड तो होता है ए बी साइन थीटा, और क्वेश्चन के अनुसार ये कितने के बराबर है, root three times of A dot B. A dot B को तो लिखते हैं ए बी कॉस थीटा, ये तो स्केलर होता है, डायरेक्शन तो होता ही नहीं है। अच्छा ए और बी कैंसिल हो गए क्या, और कॉस थीटा को इधर ला दो तो ये क्या हो जाएगा sine by cos tan theta equal to root three. अच्छा टेन थीटा रूट थ्री मतलब थीटा कितना है सिक्सटी डिग्री। अब सिक्सटी डिग्री की वैल्यू यहाँ पुट कर दो तो ये कितना हो जाएगा A square plus B square plus two A B cos sixty, और कॉस सिक्सटी कितना होता है ये आपको पता है वन बाई टू होता है, तो ये हो जाएगा A square plus B square two A B into one by two, two two cancel हो जाएगा, तो ये हो जाएगा A square plus B square plus A B. ये अपना answer.
In fact under root of this value.
अब जरा हम देखेंगे एप्लीकेशंस ऑफ क्रॉस प्रोडक्ट। तो क्रॉस प्रोडक्ट के क्या क्या एप्लीकेशन है, तो पहला तो है to find out area of a triangle, अगला क्या है find out area of a parallelogram, फिर क्या है to find out volume of a parallelepiped, और क्या है तो कुछ फिजिकल क्वांटिटीज भी हैं जिसको हम क्रॉस प्रोडक्ट से निकालते हैं। तो जरा एक एक करके इन एप्लीकेशंस को देखेंगे। पहले हम देखते हैं to find out area of a triangle with A and B as its two sides. Triangle के दो साइड्स दिए हुए हैं ए और बी, तो आपको इस ट्रायंगल्स, ये जो ट्रायंगल बना इस ट्रायंगल का कुछ नाम दे देता हूँ, जैसे मान लो ये ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। तो इस इस ट्रायंगल का आपको एरिया निकालना है। तो हमें पता है कि जो एरिया होता है ट्रायंगल का वो तो होता है half into base into height, ऐसा ही होता है। अच्छा, इसका अगर बेस देखें तो बेस कितना होगा, यही वाला बेस है। अब ये जो बेस है ये तो वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड है, तो ए लिख दिया, और हाइट क्या है, ये हाइट हो गया, ये हाइट है। अच्छा, हाइट को कितना लिख सकते हो, तो ये जो छोटा ट्रायंगल है इसमें जरा आप साइन थीटा कितना लिखोगे बताओ, साइन थीटा लिख दोगे आप एच अपॉन वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड एच बाई बी। ये बातें क्लियर है क्या? तो हाइट को कितना लिखोगे, बी साइन थीटा, तो हाइट की वैल्यू यहाँ डाल दो बी साइन थीटा। अच्छा, ए बी साइन थीटा तो जाना पहचाना है, क्या है ये, ये तो ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड है। तो आप आगे से कह सकते हो कि दो वेक्टर्स अगर ए एंड बी दो साइड्स ऑफ अ ट्रायंगल है तो ट्रायंगल का एरिया हो जाएगा half magnitude of A cross B. जैसा कि देखो ये क्वेश्चन ये क्या कह रहा है, vectors from origin to the points A and B are, ये दो वेक्टर्स दिए हुए, एक ओरिजिन है, कोई पॉइंट ए है और एक पॉइंट कोई पॉइंट बी है। तो ओरिजिन से ए वेक्टर जो है, ये वेक्टर कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है कुछ three i minus six j plus two k, ऐसा दिया हुआ है। और बी पॉइंट पे क्या दिया हुआ है वेक्टर, ओरिजिन से बी पॉइंट का जो वेक्टर है ये दिया हुआ है two i plus j minus two k, ऐसा। तो आपको find area of triangle O A B, ये जो ट्रायंगल बन गया ओ ए बी, इसका एरिया निकालना है। तो भाई हमें पता है कि जो एरिया होगा वो कितना होगा, half of cross product of A and B. ये जो वेक्टर्स हैं, ये वेक्टर मैं ए बोल देता हूँ और ये वेक्टर मैं बी बोल देता हूँ। अब क्रॉस प्रोडक्ट अपने को निकालने आता है तो वहाँ से इसको सॉल्व कर लेंगे, करके देख ही लेते हैं इसको। ए वेक्टर कितना हो गया, three i minus six j plus two k. A vector हो गया three i minus six j plus two k. अच्छा, बी वेक्टर कितना हो गया, ये हो गया two i plus j minus two k, two i plus j minus two k. अब जरा ए क्रॉस बी निकाल लो, ए क्रॉस बी कितना होगा, तो आई का कॉफिशिएंट इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, minus six into minus two, ये तो हो गया प्लस ट्वेल्व, माइनस करोगे क्या, इन दोनों का प्रोडक्ट, ये वन इंटू टू हो गया टू, इतना आई प्लस। अब जे निकालो, जे, जे के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये आपको के आगे के दो साइक्लिक ऑर्डर में के आएगा टू माइनस टू और फिर आई आएगा थ्री एंड टू, इनको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो कितना होगा टू इंटू टू फोर, और माइनस माइनस मिलके तो प्लस हो गया, थ्री इंटू टू is six, इतना जे। अब अपने को के का कॉफिशिएंट, तो आगे दो सीक्वेंस में क्या आने वाले हैं, आगे सीक्वेंस में अपने को आने वाले हैं आई और जे। आई कितना है थ्री टू, जे कितना है कॉफिशिएंट से माइनस सिक्स वन, इनको मल्टीप्लाई करो तो ये थ्री हो जाएगा प्लस थ्री, और ये माइनस माइनस फिर से मिलके प्लस हो जाएगा, six into two is twelve, इतना के कैप। तो ये कितना हो गया twelve minus two that is ten i, four plus six is ten j, twelve plus three is fifteen k.
ये हो गया आपका ए क्रॉस बी। अब ए क्रॉस बी का अपने को तो मैग्नीट्यूड चाहिए, तो इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, ten square, ten square, fifteen square under root. तो ये हो जाएगा hundred plus hundred plus two two five under root. तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा four two five under root. और अपने को एरिया कितना होगा, area is half of magnitude, तो one by two under root four two five, ये अपना आंसर होगा एरिया ऑफ ट्रायंगल। चलो नेक्स्ट है area of parallelogram with A and B as its adjacent sides. ये जरा देखते हैं। तो पैरेललोग्राम का जो एरिया होता है वो तो होता है बेस इंटू हाइट। अच्छा बेस फिर से वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड और हाइट, हाइट क्या होगा, ये वाला डिस्टेंस एच। अच्छा फिर से इस वाले ट्रायंगल में आप साइन थीटा कितना लिखोगे, तो साइन थीटा आप लिख सकते हो एच अपॉन बी, तो एच को कितना लिख सकते हो, बी साइन थीटा, तो ये हो जाएगा ए बी साइन थीटा। और ये आपको पता है कि this is magnitude of vector A cross B. Okay, तो ट्रायंगल का area half of magnitude of A cross B और पैरेललोग्राम का एरिया ए क्रॉस बी। आपको भी पता है कि जब ये पैरेललोग्राम बनता है तो यार इसमें दो ट्रायंगल्स बन जाते हैं, तो डबल हो गया एरिया, ठीक है। अब जैसे अपने को एक क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, तो अपने को दिया हुआ है कि area of parallelogram form by A and B as adjacent side is half A B, then find angle between A and B. तो अपने को पता है ए और बी दो वेक्टर्स हैं, तो उनसे जो पैरेललोग्राम बनेगा वो तो इतना बनेगा उसका एरिया, और क्वेश्चन के अनुसार ये हाफ ए बी के बराबर है, तो ये तो होता है A B sine theta, A B sine theta is half A B, तो ए और बी कैंसिल हो गए, तो यहाँ से साइन थीटा हाफ हो गया, साइन थीटा हाफ, तो आप थीटा बताओ कितना होगा, तो आपको पता है थीटा जो होगा वो थर्टी डिग्री होगा। चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो अगला है volume of a parallelopipe with A B C as its adjacent sides. तो पैरेललोपाइप किसे कहते हैं, तो जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे हो this is a parallelopipe. तो कहने का मतलब क्या है कि अगर आप स्क्वायर से बना हुआ क्लोज्ड फिगर देखोगे, स्क्वायर से बना हुआ जिसे हम क्यूब कहते हैं, क्यूब, उसी तरीके से रेक्टेंगल से बना हुआ क्लोज्ड फिगर क्या होगा, उसे हम क्यूबॉइड कहते हैं। तो पैरेललोग्राम से बना हुआ क्लोज्ड फिगर क्या होगा, पैरेललोपाइप होगा। अब ये पैरेललोपाइप दिखाया हुआ है, इसमें इसके तीन एडजेसेंट साइड्स हैं ए बी एंड सी, तो इसका वॉल्यूम कितना होगा, तो इसका जो वॉल्यूम होता है वो होता है किसी दो साइड्स का क्रॉस, ए क्रॉस बी, ये पहले कर दो एक वेक्टर आ जाएगा, और फिर तीसरे वेक्टर के साथ इसका डॉट ले लो, ये जो मैग्नीट्यूड आएगा ये वॉल्यूम के बराबर होता है। अब ऐसा क्यों होता है, इसको अगर थोड़ा समझना है तो इसको हम ऐसा समझ सकते हैं कि इस तरह का जो स्ट्रक्चर, इसका वॉल्यूम क्या होगा, तो वॉल्यूम आप लिख सकते हो एरिया ऑफ बेस, into height, यही होगा। जैसे क्यूबॉइड का वॉल्यूम निकालना होता है तो क्या करते हो, area of base into height, ऐसा कर देते हो। अब एरिया ऑफ बेस आपको समझ में आता है, वो तो होता है ए क्रॉस बी, ऐसा होता है क्या, ए क्रॉस बी। अभी हमने देखा कि बेस जो पैरेललोग्राम है तो बेस का एरिया तो हो जाएगा ए क्रॉस बी, और इसमें आपको मल्टीप्लाई करना है हाइट। हाइट मतलब कुछ ये वाला डिस्टेंस होगा, अगर थ्री डी में सोचोगे तो ये 90 डिग्री होगा। ये कुछ पॉइंट्स मैं नाम दे देता हूँ ए बी सी, ठीक है। और ये 90 डिग्री है तो आपको दिख रहा है ए सी पैरेललोग्राम हो जाएगा। तो ये वाले ट्रायंगल को जरा मैं रीड्रॉ करता हूँ, सॉरी ए सी हाइपोटेनस होगा। ये वाला ट्रायंगल रीड्रॉ करूँगा तो, अ, ए बी सी नाम नहीं देता हूँ इसको, कुछ और नाम देता हूँ, पी क्यू आर ऐसा नाम देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, पहले ए बी सी यूज था। तो ये पॉइंट है क्यू, ठीक है, ये पॉइंट है पी और ये पॉइंट है आर, और पी से जो आर वेक्टर है ये वेक्टर है सी, और ये है हाइट एच। अपने को ये पता करना है। अच्छा देखो ए क्रॉस बी का डायरेक्शन कितना, किधर होगा, तो ये वेक्टर आपका बी वेक्टर है, ये वेक्टर आपका ए वेक्टर है, आपको इस तरीके से मूव करना है ए क्रॉस बी। तो ये या तो राइट हैंड थंब रूल या राइट हैंड स्क्रू रूल, ये लगाओगे तो आपको पता चलेगा ए क्रॉस बी का डायरेक्शन ये है, ये डायरेक्शन हो गया ए क्रॉस बी का। तो ये वाला जो वेक्टर होगा, ये वाला 90 डिग्री पे, ये वेक्टर है ए क्रॉस बी वेक्टर, ठीक है। अब देखो अगर मैं A cross B dot C करता हूं, इसका मतलब क्या होगा, तो आप थोड़ा याद करो dot product A dot B, इसमें हमने क्या किया था, एक वेक्टर पूरा लिया था और ये जो दूसरा वेक्टर था बी कॉस थीटा, ये ऐसा समझते थे कि दूसरे वेक्टर का ए के डायरेक्शन में कंपोनेंट, ठीक है। तो अब मैं अगर A cross B dot C लिख रहा हूं तो इसका मतलब ये पूरा का पूरा वेक्टर मैं लूंगा फुल, और इसका कंपोनेंट लूंगा किसके डायरेक्शन में, अलोंग ए क्रॉस बी। अच्छा, इसका कंपोनेंट ए क्रॉस बी के अलोंग क्या होगा, तो सी वेक्टर है, ये वाला वेक्टर है, इसका कंपोनेंट ए क्रॉस बी के अलोंग, तो इसके हेड से परपेंडिकुलर डालोगे एक और एक टेल से परपेंडिकुलर, तो ये वाला डिस्टेंस होगा, और ये डिस्टेंस आपको समझ में आ रहा है कि एच के बराबर है। तो अल्टीमेटली ऐसा करने से क्या हुआ कि आपने एरिया ऑफ बेस ले लिया और डॉट प्रोडक्ट करने से इसमें क्या मल्टीप्लाई हो गया, हाइट मल्टीप्लाई हो गया, तो ये आपको मिल गया वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप आप ध्यान रखोगे, किसी दो का क्रॉस कर लोगे पहले और उसमें फिर तीसरे के साथ डॉट करोगे, पहले डॉट नहीं करोगे, पहले डॉट कर दोगे। अगर मान लो आपने ए डॉट सी कर दिया तो आपको तो ये स्केलर मिल गया, अब क्रॉस करोगे कैसे तुम तीसरे के साथ, क्रॉस प्रोडक्ट तो होता है दो वेक्टर्स का, स्केलर और वेक्टर का तो होता नहीं है, तो इसलिए पहले आपको क्रॉस करना है दो का और तीसरे के साथ डॉट लेना है, वो हो जाएगा वॉल्यूम। अब देखो अगर मैं इसी में आपसे कहूँ कि ये जो वेक्टर था अपना, कौन सा वेक्टर, वेक्टर सी, ये भी वेक्टर, ये वेक्टर अगर ए और बी वेक्टर के प्लेन में आ जाए, सी वेक्टर भी ए और बी वेक्टर के प्लेन में आ जाए, तो हाइट कितना होगा? तो आप कहोगे कि ऐसे केस में तो हाइट जीरो हो जाएगा। अच्छा, हाइट अगर जीरो हो जाएगा तो ये वाला जो वॉल्यूम आया था वो कितना हो जाएगा? तो ये वॉल्यूम भी जीरो हो जाएगा। तो अगला यहीं से अपना आता है condition for coplanarity of three vectors. इसमें क्या है, A dot B cross C, ये तो वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप है, और ये वॉल्यूम अगर जीरो हो गया इसका मतलब हाइट जीरो है, हाइट जीरो है मतलब ए बी सी एक ही प्लेन में है। तो तीन वेक्टर्स कोप्लानर है या नहीं वो चेक करना होगा, तो यही कंडीशन होगा कि दो का क्रॉस तीसरे के साथ डॉट और वो होना चाहिए जीरो। अब जैसे ये अपने को एक क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ये तीन वेक्टर्स है, वेक्टर ए है, वेक्टर बी है, वेक्टर सी है, तो ये आपको पता करना है कोप्लानर है या नहीं। तो अपन करते हैं पहले दो का क्रॉस और तीसरे के साथ डॉट। तो सपोज ए और बी का क्रॉस ले लेते हैं, तो ए दिया हुआ है two I plus three J और वेक्टर बी कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है four I six J minus two K. इनका क्रॉस करो, ए क्रॉस बी कितना होगा, आई का कॉफिशिएंट तो जे और के वाले मल्टीप्लाई होंगे, three six zero minus two, three और माइनस टू कितना हो गया, ये हो गया माइनस सिक्स और ये तो जीरो ही हो गया, तो माइनस सिक्स आई हो गया। अच्छा, जे का कॉफिशिएंट तो के, के का कॉफिशिएंट कितना है, जीरो माइनस टू और फिर आई आएगा, आई का कॉफिशिएंट कितना है टू फोर, क्रॉस मल्टीप्लाई करो ये तो जीरो हो गया और माइनस माइनस प्लस फोर हो गया, तो प्लस फोर जे। के का, के के लिए आई और जे, आई कितना है टू फोर और जे कितना है थ्री सिक्स, ये कितना हो गया ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व, तो ये तो हो गया जीरो के। ए क्रॉस बी इतना, अच्छा सी के साथ डॉट लेना है, सी कितना था vector six I nine J four K, six I nine J four K ऐसा था। तो अब अपने को क्या पता करना है, अपने को पता करना है A cross B dot C, ये कितना हो गया। तो डॉट प्रोडक्ट जब आप करते हो तो क्या करते हो, A X A X B X, तो minus six into six plus A Y B Y four into nine plus zero into four, तो आपको ये दिख रहा है minus thirty six plus thirty six plus zero, तो ये हो गया जीरो, और ये जीरो हो गया मतलब ये क्या हो गए, को प्लेनर हो गए। ओके, चलो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट कह रहा है to find out values of some physical quantities. तो देखो यहाँ पे एक फिजिकल क्वांटिटी है टॉर्क, इसको हम रोटेशन वाले चैप्टर में डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ आपको बात समझ में नहीं भी आती है तो कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि अभी ये क्वांटिटी हमने पढ़ी हुई नहीं है, ये क्वांटिटी हम पढ़ेंगे रोटेशन में। थोड़ा मैं समझा देता हूँ कि वैसे ये टॉर्क क्या है। तो जैसे आप दरवाज़ा को खोलते हो बंद करते हो, तो हम कहते हैं कि कोई भी चीज़ जब रोटेट करती है तो उस पर एक टॉर्क लग रहा होता है, टॉर्क नहीं लगेगा तो वो रोटेट नहीं करेगी। अब ये टॉर्क कैसे लगेगा, तो जैसे ये कोई पॉइंट है, यहाँ पे एक फोर्स एफ लग रहा है, ठीक है। अच्छा, इस फोर्स का टॉर्क ओ पॉइंट के अबाउट निकालना है, तो हम करते क्या हैं कि जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है उसका पोजीशन वेक्टर जिस पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालना है उसके रिस्पेक्ट में, ये वाला वेक्टर जिसके रिस्पेक्ट में मतलब वहाँ से स्टार्ट होगा और जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है उस पॉइंट तक जाएगा, ये वेक्टर हो गया आर। और इस वेक्टर का अगर हम फोर्स वेक्टर एफ के साथ क्रॉस प्रोडक्ट ले लें तो ओ पॉइंट के अबाउट टॉर्क आ जाएगा। तो यही लिखा हुआ है, टाउ ओ क्या है, मोमेंट ऑफ फोर्स और torque about O. Moment of force और टॉर्क बात एक ही है, तो मोमेंट ऑफ फोर्स और टॉर्क अबाउट ओ ये कितने के बराबर होगा, आर। आर क्या है, position vector of, position vector of point of application of force, जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है उसका position vector with respect to, with respect to point about which torque is to be calculated, torque is to be calculated. ये हो गया आपका पोजीशन वेक्टर, और एफ तो आपको पता ही है ये क्या है, फोर्स। तो R cross F equal to torque, cross product से आ रहा है तो this is vector quantity. Okay, अब एक सिंपल सा न्यूमेरिकल कर लेते हैं इस पे। ये क्या कह रहा है, find torque of a force F, force कोई है two I minus three J acting at four comma eight. तो ये पॉइंट ए है, इसके कोऑर्डिनेट्स हैं फोर कॉमा एट, इस पे कोई फोर्स लग रहा है एफ, कितने के बराबर लग रहा है, टू आई माइनस थ्री से। और टॉर्क आपको किसके अबाउट निकालना है, about point P three comma nine. तो इधर कोई पॉइंट पी मान लिया, इसके कोऑर्डिनेट्स है थ्री कॉमा नाइन, इसके अबाउट टॉर्क पी पॉइंट के अबाउट आपको पता करना है। तो हम क्या करेंगे, जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा है उसका पोजीशन वेक्टर निकालेंगे, किसके रिस्पेक्ट में, पी पॉइंट के रिस्पेक्ट में। तो पी पॉइंट के रिस्पेक्ट में तो डायरेक्शन पी से ए की तरफ होगा। और टॉर्क फिर क्या होगा, ये वेक्टर अगर आर है तो टॉर्क हो जाएगा आर क्रॉस एफ। तो ध्यान रखना जब भी आर क्रॉस एफ निकालोगे, आर वेक्टर को आपको ऊपर लिखना है और एफ वेक्टर को नीचे लिखना है। तो आर वेक्टर आप कितना लिख सकते हो, तो आर वेक्टर के देखो टेल और हेड के कोऑर्डिनेट्स पता है, तो इससे आप लिख सकते हो कितना, फोर में से क्या माइनस करोगे, three, four minus three I, head के कोऑर्डिनेट में से टेल का कोऑर्डिनेट माइनस कर दिया, plus eight minus nine J, तो ये कितना हो गया one I minus one J. तो वेक्टर आर हो गया आई माइनस जे, और फोर्स वेक्टर कितना था two I minus three J ऐसा था, और अपने को टॉर्क निकालना था तो वो तो होता है आर क्रॉस एफ। तो इनका क्रॉस प्रोडक्ट निकाल लोगे, क्रॉस प्रोडक्ट कितना होगा, तो अगर आपको आई का कॉफिशिएंट लिखना है तो जे और के, जे तो माइनस वन माइनस थ्री, के हो गया जीरो जीरो, तो ये तो दोनों क्रॉस मल्टीप्लाई होकर जीरो हो जाएंगे, तो के का कोई फैक्टर नहीं आने वाला। फिर जे का कॉफिशिएंट निकालोगे तो जे के कॉफिशिएंट के लिए के और आई, के हो गया जीरो जीरो, आई हो गया वन टू, तो ये भी दिख रहा है जीरो हो जाएगा। और अगर आपको, अ, के का कोफिशिएंट निकालना है तो के का कोफिशिएंट के लिए आई और जे, आई है वन टू और जे है माइनस वन माइनस थ्री, तो ये हो गया माइनस थ्री और माइनस माइनस प्लस टू, ये हो गया के कैप। तो जो टॉर्क हो जाएगा वो हो जाएगा वन यूनिट का torque along negative Z axis, minus K cap का टॉर्क लगेगा इस पर। ठीक है, तो ये थे क्रॉस प्रोडक्ट के एप्लीकेशंस। तो यहाँ पे अभी हमने वेक्टर से रिलेटेड बेसिक चीज़ें कवर कर ली हैं। अब आपका नेक्स्ट वर्क है कि आप जो असाइनमेंट आपको मैंने अपलोड किया था वो असाइनमेंट पहले आपको करना है, फिर उसके क्वेश्चंस करने हैं और फिर मुझसे आपसे, मुझसे आपको डाउट पूछने हैं। ठीक है, तो अभी हमने दो चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए, unit and dimension and vectors. तो soon I will be announcing a test for this two chapters. तो उसके पहले आपको पूरे असाइनमेंट्स अच्छे से करने हैं। तो चलो यहीं पे आज की वीडियो खत्म करते हैं। Bye bye, take care, be safe and be happy. Thank you.